नमस्कार सात्यों, आप वीडियो में देख रहे होंगे, पेचान ये चाहो सकता है, ये दैसी दारू, जिसका मोडी भी कहते हैं, हिंदी में सराप, और साइंटिपिक नाम है इसका, एथिल एलकोहल, सात्यों, इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, आस्वन विदी के मेस्टी में हम पढ़ते हैं, उस विदी के दवारा, ये सराप बनाई जाती है, यहाँ पर जो सराप बन रही है, वो महुए के फूल से बनाई जा रही है, महुए के पुराने फूलू को पानी के अंदर, ड्रम के अंदर पानी डालकर टूबाये कर सड़ाये जाता है, उसके साथ में कुछ और चिजी भी डाली जाती है, उसके बाद सामने जो आपको दीख रहा है, पात्र, उसमें इसको उबाला जाता है, उसके उपर जो ढखकन लगाएगा है, और नली के द्वारा, भाप निकल कर, पानी के अंदर एक घड़ा रखा हुआ है, उसके अंदर जो पानी एलकोहल की भाप है, वो वहाँ पर जाकर रहकतरित होती है, और ठंडी होकर द्रव का रूप ले लेती है, तो इस प्रकार से लेशी सरब का निर्मान यहाँ पर किया जा रहा है, हम यहाँ पर जो भाई सरब बना रहे हैं, उनसे भी बात करेंगे, तो बताई भाई साब, कितना माल निकलेगा इसमें, दस बतल, एक बतल की किमत कितनी है अभी, अच्छा अच्छा, तो दस बतल, यानि कि हजार रुपे का, लगबग एक जो यह घड़ा निकलेगा, वो हजार रुपे में बिग जाएगा, तो कितना फाइदा होता है इस पुरे काम में कितना सामान वगरा लाने के बाद, पांसो रुपे का फाइदा यह बता रहे हैं भाई साब, गाउं में यह काफी पुपुलर है, मैं आज इदर रास्ते से निकल रहा था, तो यह भाई साब माल त्यार कर रहे थे, तो मैंने साब कर रहे हैं कि इसको पिने से बिंबारी हो सकती है, कंसर यह गलत निका निक है, तो इस बहुत को पता है, अच्छा आप पिते हो चाहाँ, तो यह बाई साब का किना है कि इनको सिर्प दंदे से मतलब है और ये इस तरह से अपना रोजगार भी चला रहे हैं न तो दारू पीते हैं और साथ ही इनका कहना है कि अगर दारू को कम मात्रा में लिया जाए तो ये दवाई का काम भी करता है लेकिन ज्यादा दारू पिना स्वास्त के लिए हानी करा गया तो साथियो आपको ये हमारा वीडिया अच्छा लगा हो तो इसको लाइक शेयर करिए और कमेंट करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले धन्यवाद